Hello guys, welcome to our channel maths concept academy. मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ साथ kvs की अपडेट लेके आता हूँ। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था कि I am not a perfect YouTuber. YouTuber होता तो डेली कोई ना कोई वीडियो डलती ताकि व्यूज़ बढ़ाए जाए। हम वीडियो जब भी बनाते हैं जब आपका कोई डाउट होता है या फिर कोई इन्फॉर्मेशन होती है जो आपके साथ सर्कुलेट करनी हो। तो टाइम वही है, वाइफ खाना बना रही है और हमारा काम है बच्चे को देखना। हालांकि आपको आवाज़ से समझ आ रहा होगा कि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है, इसलिए मैं इस बारे में वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था कि ये सैटरडे संडे आपको उम्मीद है कि वेटिंग लिस्ट आ पाए, लेकिन संडे भी जा चुका है, आज मंडे है। तो फिर मैंने बात की जिन्होंने मुझे कहा था कि यार ये वीक आपको बहुत चांसेस है कि आ जाएगा। तो उन्होंने मुझे यही कहा जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी, तो आज ट्वेंटी नाइन है, थर्टी थर्टी फर्स्ट, दो दिन और रुक जाइए। अगर इन दो दिन में नहीं आती तो हम हकदार हैं आपकी बातें सुनने का। लेकिन कोई टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है, टेक्निकल पॉइंट हो सकता है, जिसकी वजह से डिले आ रहा होगा। लेकिन मैं अभी भी उनकी बात पे टिका हूँ। इकतीस जनवरी हो जाने दो, दो दिन की बात है, कल और परसों आपको ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी और मुझे भी पता चल जाएगी कि वो सही है या नहीं। क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट ने मेल करके बोला कि सर आपने कहा था और नहीं आई। तो मैंने जनवरी इकतीस तक कहा था और सैटरडे संडे इसलिए मान के चलते हैं क्योंकि वीकेंड्स में ही जनरली ये चीज़ें होती हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो पाया अनफॉर्चुनेटली। मुझे आपसे ज़्यादा हैरानी है और बहुत ज़्यादा चिंता का भी है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जिनको मौका मिलने वाला है रिवाइज लिस्ट के ज़रिए उन्हें मिले ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े। तो थोड़ा सा और रुक जाइए, फ़िलहाल तो इकतीस जनवरी है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जिन्होंने भी इन्फॉर्मेशन दी है वो सही दी होगी। बाकी अगर नहीं सही होती तो जिम्मे आपके नेगेटिविटी का हकदार हूँ मैं, और आप जो चाहे वो कर सकते हैं, चाहे तो अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, चाहे कुछ। लेकिन इस बात से मैं अभी भी आ, बिल्कुल स्ट्रांगली स्टैंड करता हूँ कि ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं बचा रिवाइज लिस्ट से रिलेटेड, चाहे वो केस हो चाहे कुछ भी हो। डिसीज़न हो चुका है, फैसला हो चुका है, लिस्ट बन चुकी है, बस अपलोड करने का डिसीज़न आगे से आना चाहिए और वो डिसीज़न आप और मैं नहीं ले सकते, है ना। तो डिसीज़न जो लेंगे उनके थ्रू, जो लेंगे उनके जो सबॉर्डिनेट्स होंगे उनके थ्रू ये बात चीज़ें बाहर आती हैं।
और मैंने फिर उनसे कहा कि ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता रिवाइज लिस्ट ना आए, तो जिन्होंने मुझे इन्फॉर्मेशन देखा उन्होंने कहा नहीं यार इकतीस जनवरी तक आ जाएगी, थोड़ा सा रुको। और उन्होंने एक और बात कही जो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर मान लो कि अभी रिवाइज लिस्ट नहीं आती है और थोड़ा सा रुक जाती है, मतलब डिले हो जाता है एक दो महीने का, तो फिर आपका अभी आ गई तो आ गई, सुनना मैं क्या कह रहा हूँ, अभी रिवाइज लिस्ट आ गई तो आ गई, अगर नहीं आती है then revise list plus waiting list combine करके आएगी और फिर उसमें नंबर ऑफ सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ज़्यादा होंगे। ठीक है, तो अब लाइन बिल्कुल क्लियर कर चुकी है कि अभी आएगी आपकी रिवाइज लिस्ट, अगर अभी नहीं आती है तो फिर आपको तीन से चार महीने इंतज़ार करना पड़ सकता है और तब आपकी रिवाइज लिस्ट और जो वेटिंग लिस्ट है कंबाइन होके आएगी और उसमें बहुत सारे बच्चों को मौका मिलेगा। तकरीबन 500 टू थाउजेंड के बीच में वो नंबर होगा और एटलीस्ट 500, ठीक है ना। बाकी कितना जाएगा वो देखते हैं समय के साथ। तो ये इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा सा सब्र करें। धन्यवाद।